ग्यारह तारीख को यानी कि कल, आप लोगों को पता होगा, अब तक आपने न्यूज़ पढ़ी होगी, पूरा बवाल देखा होगा, लेकिन मुझे भी सुन लीजिए थोड़ा सा और समझ में आ जाए तो शेयर ज़रूर करिएगा।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
ग्यारह तारीख को अब आयरनी देखिए, जो कांग्रेस जो कांग्रेस अपने आप को मुसलमानों की पार्टी कहा करती थी, जिस कांग्रेस पे मुसलमान आंख बंद करके भरोसा किया करते थे, उसी कांग्रेस के एमएलए के relative ने फेसबुक पे prophet Muhammad से संबंधित कुछ अभद्र टिप्पणी शायद कर दी। अब वो पोस्ट मुझे ढूंढने पे भी नहीं मिला, लेकिन क्योंकि सारे पोर्टल वाले कह रहे हैं कुछ derogatory था, कुछ गलत था, ये वगैरह वगैरह, जिससे वहाँ की जनता इतनी ज़्यादा भड़क गई, इतनी ज़्यादा भड़क गई कि एमएलए के घर के बाहर जाके तोड़फोड़ करने लगी और एमएलए के घर पे अटैक किया। पुलिस पहुंची, पुलिस ने कंट्रोल करने की पूरी कोशिश की, जिसमें तीन लोगों की जान भी चली गई फायरिंग में। पुलिस ने फायर किया, तीन लोगों की जान चली गई और काफ़ी लोग, पचास लोग के आसपास घायल हुए हैं और डेढ़ सौ के आसपास की अरेस्टिंग भी हुई है। ओके, सीएम ने कहा है कि हम पूरा स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे। एसडीपीआई का भी हाथ है एक मेंबर का, और पूरा क्राउड तो जो था था। आपको तबाही की पिक्चर्स दिखा देता हूँ किस लेवल की तबाही मची है जब आप prophet Muhammad के ऊपर कुछ जोक कर देते हैं। और आपको ये सिलसिला पता होगा, मैं उन लोगों को आज सवाल पूछना चाहता हूँ जिन पाखंडी, दल्ले, बहरूपिये या जिनके हर वो दो चेहरे होते हैं, जब वो तब काम आते हैं उनके, जब मैं या कोई भी क्वेश्चन करता है उन मुसलमान कॉमेडियंस के ऊपर या उन हिंदू कॉमेडियंस के ऊपर, जब मजाक गणेश जी, राम जी या फिर किसी भी हिंदू देवी देवताओं के ऊपर बन रहा होता है, तो ये कहते हैं कि जोक को जोक की तरह लो, वो सिर्फ एक कॉमेडियन है, वो मुसलमानों पे भी जोक बनाता है। लेकिन जब एक बार prophet Muhammad पे कुछ बन गया, और ये हम लोग पहली बार नहीं देख रहे हैं, हमें वो भी पता है जब किसी फॉरेन के पत्रकार ने prophet Muhammad का एक स्केच कैरिकेचर बनाया था छोटा था, पूरा ऑफिस तबाह हो गया था और बहुत लोगों की जानें गई थी।
वो भी हमें पता है और ये भी हमने देख लिया। और इस बार तो कांग्रेस पार्टी का एमएलए ही शिकार हो गया। आप समझ रहे हैं, एमएलए का मतलब, एमएलए शिकार हो जाने का मतलब है कि एमएलए के भाई ने किया तो एमएलए की, एमएलए के घर के बाहर ही तो तबाही मची और फिर इतनी सारी पुलिस वैन तोड़ी गई और इतना मतलब इतना डिस्ट्रेस पैदा हो गया सिर्फ एक पोस्ट की वजह से। तो मैं आज कुछ लोगों को बहुत अच्छी खुली चेतावनी देना चाहता हूँ। तुम्हारी जितनी आग लगी है, तुम्हारी आग लग जाए, तुम उस अपनी ही आग में जल के मर जाओ, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आज के बाद अगर मैंने देखा, और आप लोग भी ये प्लेज करिए कि अगर इन दल्लों ने, इन पाखंडियों ने या किसी ने भी हमारे देवी देवताओं के ऊपर मजाक बनाया, हिंदू सभ्यता को गाली देने की कोशिश की, मैं नहीं कहता कि हमें भी दंगा करने की ज़रूरत है, लेकिन जिस पर्टिकुलर आदमी ने की उसके खिलाफ पूरा समाज खड़ा होगा, वो जेल जाए, मार खाए, देश से उठा के फेंक दिया जाए, एनएसए लग जाए, जितनी धाराएं लग सकती हैं लगें, 295 ए और वगैरह वगैरह जो लग सकती हैं, लेकिन बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आप आज से ये निश्चित कर लीजिए। इनके बाप की ज़मीन है क्या? बेंगलोर में जिस तरीके से तोड़फोड़ की इन लोगों ने, इनके बाप का राज चल रहा है क्या? और जिस हिसाब से हमारे देवी देवताओं को गाली देते हैं ये लोग, हम लोगों ने तो कुछ नहीं किया। इन्होंने पूरा कश्मीर खाली करा दिया कश्मीरी पंडितों से, हमने तब भी कुछ नहीं किया। हम कुछ नहीं करते हैं इसलिए उनको सह मिलती है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि हम लोग भी कल से निकला जाए, आग वाग लगाई जाए, नहीं, लेकिन इनको इनका दिमाग ठिकाने लगाना पड़ेगा। कोई मुझे बैंगलोर से देख रहा है, कोई दल्ला, कोई उस आ, मॉब में, उस राइट में शामिल होने वाला कोई जिहादी देख रहा है मुझे, तो कमेंट में बता कि जो मुनव्वर फारूकी कर रहा था तब तुम लोग कहाँ थे बे, बताओ मुझे। जब ये जो जिहादी कॉमेडियंस जो होते हैं, जो हमारे देवी देवताओं को गाली देते हैं, तो तब नहीं समझ में आता कि जब हम दे रहे हैं तो अगला तो हंस रहा है, सह रहा है या चुप है, लेकिन जब उनमें से किसी ने बोल दिया तो हम क्या आग लगाने चले जाएंगे शहर को? समझ नहीं है क्या? मैंने फिर इनको एक वीडियो में बोला था कि क्या ये स्लीपर सेल्स हैं आतंकवादियों के? ये स्लीपर सेल्स हैं। आप समझिए, आपको पता भी नहीं होगा कि आप एक कोई पोस्ट करते हैं और आपके सामने सौ हज़ारों की तादाद में मॉब खड़ी है। अब तो किसी की फ्रीडम ऑफ स्पीच, एक्सप्रेशन का ध्यान नहीं है, डेमोक्रेसी का ध्यान नहीं है, सेकुलरिज्म का ध्यान नहीं है। समझ में आ रहा है आपको? जिसने पोस्ट किया था वो भी अरेस्ट हो चुका है, और मैंने आपको जैसे बताया कि डेढ़ सौ लोग भी अरेस्ट हो चुके हैं।
तो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ यहाँ पे असली गलती किसकी है, क्योंकि जब पोस्ट करने वालों ने कभी ना कभी सहा ही होगा ना, जब उसके देवी देवताओं पे मजाक बनाया जा रहा होगा तो वो पलट के रिएक्ट करेगा ही। और जब उसने रिएक्ट किया तो भाई वो अरेस्ट भी हो गया, उसके घर के बाहर तोड़फोड़ भी हो गई, तो उसके देश का भी नुकसान है, उसके देश की प्रॉपर्टी का भी नुकसान है, वो खुद भी अरेस्ट हो रहा है। और जब वो सह रहा था तब तो उसका मानसिक उत्पीड़न हो ही रहा था। तो हर तरह से हम लोग चूतिया बैठे हैं, मैं शब्द नहीं यूज़ करना चाह रहा था, लेकिन हम लोग क्या सिर्फ सहने के लिए बैठे हैं? ये कौन सा दिन आएगा, कौन सा समय आएगा कि जब इन लोगों पे कंट्रोल पाया जाएगा, इनकी इन हरकतों को बर्दाश्त करना हम लोग कब बंद करेंगे? अभी आपके ऊपर है। चाहे इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, जो करना करिए, इसकी रीच बढ़ाइए, बैंगलोर तक ये वीडियो जानी चाहिए, बस मेरा यही मकसद है। उन दंगाइयों तक ये वीडियो जानी चाहिए, उन जिहादियों तक जानी चाहिए, उनको समझ में आना चाहिए कि ये जो ये लोग कर रहे हैं, जिसको भी हिंदी समझ में आ जाए वहाँ पे, उसका रिएक्शन अब दिखने वाला है। कैसे दिखेगा, कब दिखेगा? कब का मतलब है कि जब ये लोग अब करें, अब करें ये किसी देवी देवता का मजाक उड़ाएं, तब तब सरकारों के ऊपर उंगली उठनी चाहिए कि इन्होंने तब एक्शन क्यों नहीं लिया जब इन्होंने हमारे देवी देवताओं का मजाक उड़ाया। क्योंकि एमएलए के तो रिलेटिव को अरेस्ट कर लिया गया ना पोस्ट के लिए, कर लिया ना, कभी इन लोगों को क्यों नहीं अरेस्ट किया? आपका काम है सवाल पूछना, जो हम लोग आज तक करते ही आए हैं। सवाल ही तो पूछा है हम लोगों ने, कभी ना एक्शन लिया है ना भविष्य में कुछ सोचा है। अब तो जाग जाओ, और कुछ नहीं कहना मुझे, अब तो आँख खोल के देखो। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।